हालो ब्रीवाण मैं हूं वेदान त contributorल वेलकम आपका टेक्नोवेदान चैनल में हाउ तुसल नॉन ब्रेंडिट प्रोड़क्स इंएमजान आप अमजान में नॉन ब्रेंडिट प्रोड़क्स को कैसे सेल कर सकते हैं वाट है दिम्डीडन exemption जीटियाइन exemption क्या होता है और हाव टू एप्लाइजी टीयाइन exemption जीटियाइन exemption को कैसे apply कर सकते हैं Amazon में आज morning में मैंने एक वीडियो upload कर रहा था जिसमें मैंने ये बताया था कि आप Amazon seller account कैसे create कर सकते हैं उसी में मैंने बताया था कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे नीचे कमेंट जरूर करें मेरे पास ये दो कमेंट आया है जिसमें मुझे से ये पूछा गया है GTI and exemption के उपर मैं वीडियो बनाऊ और non-branded products को कैसे sell कर सकते हैं आज के वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताऊँगा अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं करा तो subscribe के बटन पर click करें और उसके बाद ये जो bell का icon देख रहे है इसको जरूर प्रेस करें जब तक आप इसे press नहीं करेंगे आपको मेरे new videos की notification बिल्कुर भी नहीं मिलेगी इसलिए bell icon को ज़रूर प्रेस करें अगर आपने अभी तक मेरे ये वीडियो नहीं देखा तो description में आपको इसका link मिल जाएगा वहां से आप इस वीडियो को देखे अपना Amazon seller account create कर सकते हैं account create करने के बाद आपको इसमें non branded products को कैसे sell करना है उसके लिए GTIM exemption कैसे आप apply करेंगे अब मैं आपको वह बताने वाला हूँ आप top right में यह जो search का button देख रहे हैं यहाँ पे आप type करेंगे GTIM और उसके बाद आपने इसको search करना है search करने के बाद आप यह जो first option देख रहे हैं मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ इस link के ऊपर आपने क्लिक करना है link पे click करने के बाद next page open होगा page को आपने थोड़ा सा नीचे करने और यहाँ पे लिखाए click here to apply for GTIM exemption उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे यहाँ से जो page open होगा है आपको यह option दिख रही है branded products मैं फिर से जूम करके दिखा देता हूँ यहाँ पर आपको एक drop down menu मिल रहे हैं यहाँ पर आप इसको click करेंगे क्लिक करने के बाल second option है non branded products इसको यहाँ से आप select करेंगे और उसके नीचे लिखाए enter the reasons for not having a GTIM तो यहाँ पर मैं एक reason दोंगा आप भले इसे copy paste कर सकते हैं और उसके बाल आप यह जो नीचे option देख रहे है इस टेंप्लेट्स इस link पर आप click करेंगे GTIM को आप कैसे apply कर सकते हैं मैं आपको वो procedure बता रहा हूँ पर GTIM actual में है क्या अब मैं आपको वो बताता हूँ जब हम branded products लेते तो आपने notice कर रहा होगा उसके उपर यह barcode होते हैं जो की 12 से 13 डिजीट तक के होते हैं और जो non branded items होती है जो आप wholesale market से लेते हैं यह कहीं से भी लेते हैं तो उनके उपर यह barcode नहीं होते और without barcode के आप Amazon में कोई भी product sell नहीं कर सकते हैं इस case में आपको non branded products के लिए GTIM exemption के apply करना पड़ता है जब तक आप GTIM exemption के लिए apply नहीं करेंगे friends आप अपने non branded products को बिल्कुल भी Amazon में नहीं बेच सकते हैं यहां से आप इस page क तो आप scroll down करेंगे और जब page नीचे आएगा तो यहां option दिखेगी आपको non branded products यहां पर आपको लिखाए list of products means अगर आपके पास 50 products से कम है तो उसकी आप एक list create करेंगे जो भी मैं आपको बताने वाला हूं अगर आपके पास 50 products से जादा है मतलब आपके पास 55 या 60 product है तो आपको सिर्फ 50 products से ही list provide करनी है और उसके बाद के जो products है उसकी list आपको बनाने की जरूरत नहीं है अभी मैं आपको यह चीज practical करके बताऊँगा जिससे आपको समझते में काफी असानी होगी आप यह नीचे जो option देख रहे है non branded products list template इस link के उपर आपने click करना है click करने के इस फाइल को आपने अपने PC या laptop के अंदर डाउनलोड करना है आपके laptop या PC के अंदर Microsoft Office इंस्टॉल होना चाहिए क्योंकि Microsoft Excel के अंदर यह file open होगी in case आपके system के अंदर Microsoft Office नहीं है तो उसका वे भी मैं आपको बता देता हूं normal आप Google.com पे जाएंगे और आप यह जो icon आप यहां क्लिक करेंगे और यहां पर आम देखरे हैं documents इसके उपर आप क्लिक कर देंगे, page open होने के बाद यह जो first option आप देख रहे है..這是 इसके उपर आपने क्लिक करना है और उसके बाद यह जो file की option देख रहे हैं यहाँ पर आप जाएंगे नीचे आपको यह option देख रही है open, open पर klik करने के बाद बिल्कुर right side में आप देख रहे है upload इसके उपर आपने・ click करना है और यहां से अपने फाइल को आप सिलेक्ट करेंगे, यहां से आपने अपनी फाइल को सिलेक्ट करना है, आपने जो फाइल डाउनलोड करी थी, यहां पर वो ओपन हो चुकी है, अगर आपके पास Microsoft Office नहीं है, यह मैंने उसका प्रोसीजर बता है कि आप उसके बिना भी कैसे इस फाइल को ओपन क और इस टाइटल में आप उसके color और size को भी mention कर सकते हैं, for example, men's shirt है, उसका color black है, तो मैं यहां पर टाइप कर दूँगा black, और size उसका है 40, यहां मैंने size भी mention कर दिया 40, men's shirt 40 black color, SKU type करने के लिए कोई भी ऐसी condition नहीं है, आप अपने मर्जी से कोई भी एक code को generate कर सकते हैं, code generate करने का मतलब यह है, जो आपने यह shirt लिखी है, men's shirt, इसका एक unique code होगा, जो आप अपनी मर्जी से कुछ भी लिख सकते हैं, उसके लिए कोई भी terms and conditions नहीं है, मैं अपनी easy के लिए इसमें लिख देता हूँ, black shirt 40, अब इससे मुझे यह याद रहेगा कि यह black color की shirt है और उस और उसके बाद आप अपनी यहाँ से categories को select कर सकते हैं, अभी मैं इसको by default इसी में रहने दूँगा और उसके बाद यहाँ पर लिखा है product type, यहाँ पर भी आपको drop down menu देख रहा है, यहाँ पर list open हो जागी, उस list में से भी आप product type को select कर सकते हैं, यहाँ पर अभी मैं simple mention कर द आके लिखिए, उसको यहाँ पर 20 करिए, जिससे कि आपको 20 shirts का exemption मिल जाएगा और आने वाले time में जब आप same ही shirt लाएंगे तो आपको वापिस यह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपने already 20 shirts का exemption ले रखा, अब second time क्या करेंगे friends, आपने black color की shirt है और इसमें तो size 40 ल size 42 करेंगे और SKU code भी आप यहाँ से change कर देंगे, यहाँ से आपने इसको copy करना है और यहाँ पर paste करना है और यहाँ से size को आप 42 कर देंगे, category आपकी यही same रहेगी जो उपर है और यहाँ पर आप same मही लिखेंगे shirt और जितने भी number of products है आप यहाँ पर type कर देंगे, तो य यहाँ से आप अपने non branded products की 50 list create कर सकते हैं, अभी मैंने यह shirt लिखा है इसके बाद आप jeans लिख सकते है, top लिख सकते है, t-shirt लिख सकते हैं, जो भी आपके products है आप उसकी list को यहाँ पर create कर सकते हैं, उसके बाद वापिस आपको file में जाना है और यहाँ पर लिखा हुए download as, आपको इसी same format में save करना है फाइल को save करने के बाद वापिस आपने उसी page में आना है ये जो आपको browse की option दिख रही है इसके उपर आपने click करना है click करने के बाद जो file आपने भी save करें आप यहां से उसको upload करेंगे और उसके बाद आप ये submit के button पे click कर देंगे submit के button पे click करने के बाद friends आपके पास एक चोटा सा message आएगा और इसमें साफ mention है friends आपके register email id में register email id मतलब जिससे आपने Amazon का account create कर रहा था within three business days के अंदर Amazon से आपको एक mail आईगी उस mail में आपको ये बताया जाएगा कि आपका GTIN exemption एप्रूव हुआ या फिर disapprove हुआ अगर disapprove हुआ तो उसका reason mention होगा उसको आप clear करके आप फिर से approve कर सकते हैं अगर आपका GTIN exemption एप्रूव हो गया तो आपके पास इस तरह की mail आएगी congratulations we have approved the GTIN exemption for the requested और उसमें SKU आपका number लिखा होगा और यहां पर फ्रेंड्स आपको ये भी बताया जाएगा कि आपने अपने products को कैसे add करना है how to add new products इसका link आपको दिया जाएगा और उसके अंदर आपको clear बता जाएगा कि आप अपने products को कैसे list कर सकते हैं अगर फिर भी आपको कोई ऐसी problem आती है जो आपको समझ नहीं आ रही आप मुझे account setup and launch यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर लिखा हुआ है contact us यह बल्कुल सबसे नीचे लिखा हुआ है इस link पर आप क्लिक कर देंगे क्लिक करने के बाद friends एक page open होगा यहाँ से आप उनसे chat भी कर सकते हैं आप उन्हें email भी कर सकते हैं यहाँ phone के through भी आप उनसे बात कर सकते हैं यह देखिए chat की option यहाँ शो कर रहा है इधर phone और इधर email फोन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना phone number टाइप करना है और अगर आपकी कोई extension है तो वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं आप अपना phone number टाइप यहाँ करेंगे इस link के उपर आप टिक करेंगे और इसके नीचे आप अपना reason देदेंगे और call now पर क्लिक करेंगे within 2-3 seconds के अंदर आपके पास call आएगी और आपके जो भी questions है आपको Amazon से उसकी पूरी help मिलेगी I hope इस वीडियो को देखे आप समझ गए होंगे कि GTIN exemption को आप कैसे apply कर सकते उसका use क्या है और non branded products को आप कैसे sell कर सकते अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे like और share जरूर करें अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और इस bell icon को जरूर प्रेस करें next वीडियो के साथ मैं आपको जरूर मिलूँगा तब तक के लिए जैहिन